तब लेके स्टाइल से कैसे बचेगा वो मैं बचा की दिखाता हूं को वान टू थी नमस्कारादा आप सलाम स्टेकार वानकम वेलकम टू माच चानल शादाव शकूरी दोस्तों कैसे आप सब लोग उमीद करता हूं आप लोग सब लोग अच्छे हैं स्वस्थ हैं और मज़े में होंगे आज का चुटोरियल है वो है चार ताल जो चौताल के नाम से भी जाने जाती है मेरे कई चाहने वाले शुप्छिंतक हैं सब्सक्राइबर्स हैं वेलमिशेज हैं वो हमेशा मेरे हर वीडियो पर कुछ खास लोग है जो चार ताल के बारे में टूटोरियल चाहते हैं उनकी रिक्वेस्ट हमेशा रहती मेरी जरतर वीडियो उस पर कि गुरुजी चार ताल पर वीडियो बनाएं तो यह रहा आप सब लोगों के लिए चार ताल का वीडियो बड़ा इंट्रेस्टिंग ताल है बहुत अच्छा ताल है और इस ताल का जो वर्नन है जो तो सबसे पहले दोस्तो चार ताल जो है यह टोटल बारा मात्रे की ताल है इसकी जो ताली है वो है एक पांच नौ और ग्यारा पर इसकी ताली है और खाली जो है वो तीन और साथ पर है मैं इक बार फिर कहूंगा चार ताल चौताल की जो ताली है वो एक पांच नौ और ग वाकों के माद्या हम से, with the help of the numbers हम इसको गीनेंगे कैसे, For example एक चार आट नौ दस जारा बारा एक बारा एक गरेर आप इसके जो बोल हैं वह कैसे हैं वह आप स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं वह आप नोपडाउन कर लिजिए धा धा धिंता कित धा दिंता टेकता गदीगिन धा धा धिंता इसका निकास कैसा है वह देखेगा यह जो ताग है दुरुपत धमार में ज्यादा बजाई जाती है तो यह तबले में कम और प पखावच का जो attitude है और पखावच के जो बजाने का जो तरीका है वह हम थोड़ी बहुत कोशिश करेंगे तबले में बजाने की फॉर एक्जामपल उसको बजाया इस तरीके से जाता है पहले मैं आपको बजा के बता देता हूं फिर इसका टुटरल बताओं आपको कि इसक लुटरी को हुटरी का जाता है तरीक है तरीका है तरीके से जाता है जाता है अब इसका जो निकास है वो कैसा है वो देखेगाई धा धा धिंता अब धा जो है वो नॉर्मल जो इसे धा बजती है धिंता धिं जो है गे और ये आपका जो पॢम है उसको आपको सियाही पे उंगलियों के support से बजाना है तीन को इसको बोलते है खुला दिन धिन जो है जब बाया घे बजएगा और सियाही पे जब आप तीन खुली बजाएगे दोनों साथ में बजएगा तो इसको धिन बोलेगे और दिन जो है खाली जो सियाही पर बजेगी उसको दिन कहेंगे So for example धा धा धिन्ता किट धा धिन्ता तिट कता गदी गिन अभी गदी गिन जो कैसे बजेगा गदी गदी गिन यह जो style है style of playing है यह पखावच का है उसको ध्यान में रखकर ही मैं तबला टुटिल बना रहा हूँ पखावच में इस तरीके से यह ताल बजती है तो जब भी हम अगर तबले में यह ताल बजाते हैं तो कोशिश यह रिणिची के पखावच की जो बोलो धाधा भिन्ता धिन्ता तिट कता गदी गिन गदी कैसे बज़ेगा गदी गिन गे और ना ना जो है वो यह इससे बज़ेगा तो गदी गे ना सो गदीगेना धाधा धिन्ता किट धाधिन्ता तिट कता गदीगेना तिट कता जो है नॉमल जैसे हम स्याईवर्ग तिट बजाते हैं उसी तरीगे से लेकिन दो उंगली से नहीं बजाना तिट तिट को आपको सभी उंगलीओ से बजाना है क्योंकि पखावज में सभी उंगलीओ से बजता है तिट तिट इसको जब आप ये ठेके को याद कर लें तो ये जरूरी नहीं कि इसको पीट-पीट के जोर से बजाना है नहीं आप इस एक बार फिर इसका निकास बताता हूं दोस्तों ध्यान से देखिएगा घा घा जो है घे और ता यहां घे ता या नजब सात में बजेगी तो धा हो जाएगी दो बारे ट्वाइस धा धा भिन धिन जो है पाम के सपोर्ट में गजरे पे रखके उंगली को हमको स्याहि पे बाउंस करना है इस तरीके से तो यह दिन और घे अगर सात में बजेगा तो धिन हो जाएगा So for example, dha, dhinta, kit dha, dhin ta, titkata, gadigina. आपको gadigina मैंने पहले बतायँ था, gadigina कैसे बजेगा, gadigina, gadigina. गदिगिनधा सोदादादिन्ता किटधादिन्ता किटटगजिन्ता ठीक हैaring ठीक है अभी डबल में किसे बज़ेगा फर एक्जाबल वान टू थी फो इस तरीके से डबल में बज़ेगा और जब आपका एक्चोर ठीका जब तयार हो जाता है तब आपको खाका भरना होता है तो ये थोड़ा चा एडवांस लेवल का टूटरियल हो जाएगा लेकिन एक्जामपल की तौर पे मैं आपको ये डबल में तबले के स्टाइल से कैसे बज़ेगा वो मैं बज़ा की दिख है आपको ये तू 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 इस तरीके से आप इसको एक बार जब आपका एक्च्वल चारताल या चौताल तयार हो जाता है तो इसको आप तबले में इस तरीके से हलका सा मोडिफाय करके भी बजा सकते हैं फिलाल आज के लिए इतना ही दोस्तो उमीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया है और पसंद आया है तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजीगा खुद भी सीखिए दूसरों को सिखाए खुद भी आगे बढ़ें दूसरों को भी आगे बढ़ें मेरे जो नाई सब्सक्राइबर्स हैं मेरी जो नाई फैमिली हैं उनको तहे दिल से मैं शुक्रू गुजार हूं का थै और यह सब आप जितने भी हैं आप लोगों के सहयोग से इस चैनल ग्रो हो रहा है बहुत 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 शुक्रिया तहे दिल से आप सभी लोगों का शुक्रू गुजार हूं थैंक यू सो मच दोस्तों चैनल को सपोर्ट करते रहें प्यार महबत बनाय रखें और मैं भी करूँगा कि इश्वर मारिक अल्ला आप सब लोगों को हमेशा खुश रखे स्वस्त रखे और मस्त रखे आप सब मुझे भी अपनी प्रात्नों में आद रखीगा थैंक यू सो मच लव यू ओल जै हिंद जै भारत जै माराश्टा